चमेरा चरंटीन परियोजना की प्रभावित पंचायतों को LADF के अंतरगत मिलने वाली एक प्रतिशत अतिरिक्त राशी का भुगतान ना होने के विरोध में क्षेत्र के लोगों द्वारा दो सितंबर को उपायुक्त कार्याले के बाहर थाली पीटो आंदोलन किया जाएगा इस बारे में जानकारी देते हुए जिला परिशत सदस्य ललित ठाको ने बताया कि LADF के तहट क्षेत्र के लोगों को जो राशी मिलनी है उस राशी को जारी नहीं किया जा रहा है जिसके विरोध में ये प्रदर्शन किया जाएगा चमेरा चरंटीन परियोजना की प्रभावित पंचायतों को LADF के अंतरगत मिलने वाली एक प्रतीशत अतिरिक्त राशी का भुगतान ना होने पर विरोध जाहिर करते हुए 2 सितंबर को उपायुक्त कार्याले के बाहर खेत्र के लोग थाली पीटो आंदोलन करेंगे इस बारे में जानकारी देते हुए कि लॉड वाट के जिला परिशत सदसे लली ठाकुर ने बताये कि प्रभावितों को राशी ना मिलने की सूरत में जब उनके द्वारा A.D.M. भर्मोर से पत्र लिख कर जवाब मांगा गया तो उन्होंने प्रभावितों के खाते की जान पूरी ना होने की बात प्रशाशन द्वारा की जा रही है। उन्होंने कहा कि इसके विरोध में प्रभावित 2 सितंबर को उपायुक्त कार्याले के बाहर धर्णा प्रदर्शन करेंगे। सिरिमान उपायुक्त महदे को मिला था और उपायुक्त महदे ने एडियम बर महर को इस धंडासी को तुरंत बित्रत करने के आदेश दिये थे। लेकिन बड़े दुख की बात है कि एडियम बर महर का जो पत्र प्राप्त हुआ है सिरिमान डिसी चंबा के नाम और उसकी प इसी कोड़ गलते हैं तो मैं इस बात से बहुत हरान हूँ कि जिन खातों में पहले दो जहार 17 में धनरासी आ चुकी है जमा हो चुकी है अब वो खाते गलत कैसे हो सकते हैं अब दो स्टंबर दो जहार 19 को इस धनरासी को प्राप्त करने के लिए थाली पीटो अंदोलन किया ज सिटी चैनल के लिए चमबा से पुनीत मलहूतरा की रिपोर्ट